Good morning model stars, class third. आप लोग अच्छे हो? आप लोगों ने बुक खरीदा व्याकरण की? जिन बच्चों ने नहीं लिया है ले लीजिए, मैंने व्याकरण शुरू कर दिया है, इसकी कॉपी भी बना लीजिए, ओके। और मैंने आपको दिखाया था कि व्याकरण की बुक आपकी कैसी है। देखिए ये बुक है आपकी और ये पहला पन्ना है, इसमें ये ये टॉपिक्स हैं, इसको देख लीजिएगा जब आप ख़रीदने जाएंगे, ठीक। इसका पहला चैप्टर भाषा है, मैंने मौखिक तक रीड करवाया था, अब मैं आगे रीड करवा रही हूँ लिखित। जब हम लिख कर अपनी बात दूसरों तक पहुँचाते हैं, और सब लोग पढ़िए इसको, देखिए रीड करिए, बुक खोलिए सब लोग। जब हम लिख कर अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाते हैं और दूसरा पढ़कर उसे समझता है तो हम उसे क्या बोलते हैं? वह भाषा क्या होता है, कौन सा रूप होता है? लिखित रूप, है ना। हम लोग लिख रहे हैं ना, ठीक है, लिखित रूप कहलाते हैं। लिखित जब लिखते हैं उसको लिखित रूप कहते हैं, ठीक। मैंने पहले मौखिक रूप पढ़ाया था। मौखिक रूप किसे कहते हैं? जब हम लोग किसी की बात को बोल कर समझते हैं या समझाते हैं तो उसे मौखिक कहते हैं। और लिखित किसे कहते हैं? हम लोग किसी बात को, भाषा को लिख कर समझाते हैं और लिख कर ही दूसरे की बात को पढ़कर समझते हैं, उसको लिखित भाषा कहते हैं। जैसे ब्लैक बोर्ड में जब हम लोग लिखते हैं और आप लोग कॉपी में लिखते हो, जब मेरा जब मैम लिखवाती हैं ब्लैक बोर्ड में तो वो लिखित ही तो है, वो लिख रही हैं तभी तो आप लोग उसको देख कर, उसको पढ़ कर अपनी कॉपी में लिख रहे हैं, तो वो लिखित भाषा कहलाती है, है ना। पूरे देश में बोली जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा कहलाती है, ठीक है। हमारे देश भारत में बहुत से राज्यों में हिंदी भाषा बोली जाती है, इसलिए हमारी राष्ट्रभाषा क्या है? हिंदी है। ये तो सभी बच्चों को पता होगा कि भारत देश की राष्ट्रभाषा हिंदी है, क्योंकि हमारे देश में सबसे ज़्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है? हिंदी भाषा बोली जाती है। हर वर्ष चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं, ठीक। हम लोग हिंदी दिवस कब मनाते हैं? फोर्टीन सितंबर को मनाते हैं, है ना। ये तो सभी को पता होगा। तो ये जो कुछ पॉइंट्स हैं, है ना, आ, ये आप लोग जो पॉइंट्स हैं इसको आप लोग कॉपी में करिएगा, ठीक। इतना हिस्सा, इतना जो पार्ट है, पूरे देश में बोले जाने वाली भाषा राष्ट्रीय भाषा कौन सी है? हिंदी है, ठीक। ये जो हिस्सा है इसको आप लोग कहाँ करेंगे? अपनी व्याकरण की कॉपी में। आप लोग व्याकरण की कॉपी बनाइएगा, उसमें डेट डालिएगा, लेसन नेम डालिएगा, लेसन chapter 1, और फिर उसमें लिखिएगा भाषा, लैंग्वेज। फिर आप लोग उसमें ये टॉपिक्स लिखिएगा, ठीक है। और क्या बोलते हैं, ये इतना हिस्सा लिखिएगा। पूरे देश में बोले जाने वाली भाषा राष्ट्रभाषा कहलाती है। हमारे देश भारत में बहुत से राज्यों में हिंदी भाषा बोली जाती है, इसलिए हम राष्ट्रभाषा हिंदी है। हर वर्ष चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं, ठीक है। ये आपको कॉपी में करना है, ओके।
फिर देखिए और क्या आपको कॉपी में करना है, और ये भी आपको कॉपी में ही करना है, इतना हिस्सा, ठीक। फिर देखिए ये जो आ, कि भाषा का प्रयोग, मौखिक भाषा किसे कहते हैं, मौखिक की परिभाषा लिखिएगा। पहले लिखिएगा भाषा का प्रयोग दो तरह से किया जाता है, ठीक है, इसको लिखिएगा कॉपी में। फिर मौखिक भाषा लिखिएगा कि मौखिक भाषा, मौखिक किसे कहते हैं। फिर उसके बाद क्या करेंगे, लिखित भाषा लिखेंगे। क्या लिखेंगे, लिखित भाषा किसे कहते हैं। फिर ये लिखेंगे कॉपी में, ओके। समझ में आया बच्चों? इतना आपका ये कॉपी में करना है, ठीक। कॉपी में इसको लिखिएगा। पहले क्या लिखेंगे, देखिए मैं बता दे रही हूँ, सब लोग ध्यान से देखिएगा पहले क्या लिखना है। पहले आप लोग बुक कॉपी ले ली, नहीं बनाइएगा। पहले भाषा लिखेंगे, चैप्टर नेम डालेंगे, लेसन नंबर वन, फिर उसमें लिखेंगे भाषा का प्रयोग, फिर ये लिखेंगे कि भाषा के दो प्रयोग हैं, फिर मौखिक भाषा की डेफिनेशन लिखेंगे कि मौखिक भाषा किसे कहते हैं, और फिर लिखित भाषा किसे कहते हैं, ठीक। और ये पूरा पूरे देश में बोले जाने वाली राष्ट्रीय भाषा कहलाती है। और हमारे भारत देश के बहुत राज्यों में हिंदी भाषा बोली जाती है, इसलिए हमारी राष्ट्रभाषा क्या है, हिंदी है। हर बार चौदह सितंबर को हम लोग हिंदी दिवस मनाते हैं। बस इतना आप लोग कॉपी में करिएगा, ठीक है, मैं बता दे रही हूँ। और बाकी आगे पढ़िए। संसार में बहुत सी भाषाएँ बोली जाती हैं, जैसे अंग्रेजी, स्पेनिश, जापानी आदि। भारत में भी विभिन्न राज्यों में अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं। आप लोग जानते होंगे तमिलनाडु में तमिल भाषा, पंजाब में पंजाबी भाषा और गुजरात में गुजराती भाषा बोली जाती है, है ना। ये आपको लिपि लिपि देख रहे हैं, ठीक है, ये लिपि देख रहे हैं आप लोग। ये लिपि भी आप लोग को कहाँ क्या करना है, कॉपी में करना है, ठीक। इतना कॉपी में करिएगा, ओके। और भाषा का प्रयोग हम किन रूपों में करते हैं, तो ये भी कॉपी में करिएगा, ओके। हम्म और ये चीज़ है, भाषा में कौन सी भाषाएँ मुख्य रूप से बोली जाती है भारत में, किन पर नाम लिखिए। ये आप लोग बुक में ही करेंगे। कहाँ करेंगे, बुक में। इसको बुक में कहाँ करेंगे, बुक में। अगर कॉपी में कर सकते हैं तो कॉपी में करिएगा, वरना बुक में करिएगा, ठीक है। सबको समझ में आया ना मैंने क्या होमवर्क दिया है ना, एक बार रिपीट कर दें।
देखिए, आप लोग पहले चैप्टर नेम डालिएगा, भारत भाषा भाषा डालिएगा, chapter 1, ठीक। भाषा का प्रयोग, ये पूरा कॉपी में, ये पूरा कॉपी में, ठीक। और फिर ये पूरा कॉपी में लिखिएगा, ये पूरा कॉपी में, है ना, ठीक है। और इसको आप लोग कहाँ लिखेंगे? आ, कॉपी में, इसको कॉपी में लिखिएगा, ठीक। इसको भी कॉपी में, ठीक है। बाकी आप बुक में कर सकते हैं, बुक में करिएगा। बाकी जो आपको लिखना है कॉपी में, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। इतना करिएगा, ओके। अगर नहीं समझ में आएगा तो व्हाट्सअप करिएगा, मैं आप लोग को बताऊंगी कि क्या कॉपी में करना है, ठीक। ओके क्लास, तो रीड करिएगा चैप्टर भाषा। फिर लिपि में देखिए, हर भाषा को लिखने का ढंग भी अलग-अलग है। लिखने का यह तरीका ही लिपि कहलाता है। जैसे अंग्रेज़ी लिखते हैं हम लोग, हिंदी लिखते हैं, तो उसका एक तरीका होता है ना, तो उसको हम लोग लिपि कहते हैं, है ना। कौन से किस अक्षर को किस तरह लिखा जाएगा, ये हम लोग लिपि कहते हैं। जैसे हिंदी भाषा में कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि है, है ना, लिखी जाती है। अंग्रेज़ी में रोमन लिपि लिखी जाती है और पंजाबी में गुरुमुखी लिपि लिखी जाती है, है ना। इसको रीड करिएगा सभी बच्चे, ओके। होमवर्क समझ में आ गया, नहीं आया तो व्हाट्सअप करिए, मैं आपको बताऊंगी, ठीक। Okay class, thank you.